अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे kachumer salad. खीरे को क्यूब्स में काट लें। एक कप मैंने खीरा लिया है, एक कप प्याज, एक कप टमाटर। पुदीना गार्निश के लिए Lemon juice, Kali mirch, नमक। इसके आप अगर तो ख़ुद खाना है फिर तो उस पूरे ही काट लें, अगर आपने कहीं दावत वगैरह में रखना है तो उसके बीज निकाल लिया करें टमाटर के और खीरे के, फिर उसकी लुक बहुत अच्छी लगती है। ये सारी चीज़ें मिक्स करें। ये Lemon juice है, एक खाने का चम्मच। अगर आप चाहें, अगर Lemon juice नहीं है तो आप एप्पल साइडर विनीगर डाल सकते हैं, अगर वो भी नहीं है तो फिर वाइट विनीगर डाल दें थोड़ा सा। ये Kali mirch है क्वार्टर टी स्पून और नमक क्वार्टर टी स्पून। ये आपने जब आपने सर्व करना है उस वक़्त आपने नमक ऐड करना है। सिरका आप पहले लगा के रख दें, मिर्च भी बेशक डाल दें, लेकिन नमक आपने एंड पे डालना है। अगर आपने पहले बना के इस तरह ज़्यादा देर रख दिया तो पानी भी छोड़ देगा और सॉफ्ट हो जाएगा। ये बहुत ही मज़े का लगता है बिरयानी के साथ, पुलाव के साथ, कोई से भी राइस हो, Chana पुलाव, मटर पुलाव, जिसके भी साथ ये बहुत ही मज़े का लगता है। वैसे तो बेशक पूरी पूरी काट लिया करें, अगर कहीं दावत वगैरह में रखने हों तो खीरे के भी बीज अंदर से थोड़े और टमाटर के भी निकाल के फिर काटें, उसकी लुक वाइज वो बहुत ही अच्छा लगता है। और नमक एंड में डालें ताकि वो पानी ना छोड़े, और पुदीने से गार्निश करें। ये बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने पहले भी बहुत से salad salad बनाए हैं, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, क्योंकि ये इस तरह के दावतों में salad बहुत अच्छे लगते हैं। ये तो मैंने फ़्रेश बनाया, बिल्कुल सिंपल। आप बनाएं, वैसे भी आप खाने के साथ इस तरह खाया करें, बहुत ही अच्छा लगता है। ओके, अल्लाह हाफिज़।